ओके तो सभी लोगों को गुड इवनिंग है और सब लोगों का स्वागत है Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे और मैं कुलदीप Mahendras आप लोगों का स्वागत करता हूँ Reasoning के दमदार सेशन में। तो मेरे भाई जैसे मैं देख सकता हूँ यहाँ पे काफ़ी सारे लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं और ताबड़तोड़ हम लोग तैयारी करने के लिए अपनी बिल्कुल तैयार हैं। तो आज भी बढ़िया से फिफ्टी प्लस क्वेश्चन बनाएंगे यार, ठीक है मेरे भाई। तो यहाँ पे उमा जी हैं, अर्चना जी हैं, पंकज जी हैं, इंडियन टॉक साहब हैं, प्रतीक जी हैं, कल्याण साहब हैं, मोहित यादव जी हैं, विष्णु गुप्ता जी हैं, अंजलि जी हैं, नितिन जी हैं और सौरभ साहब हैं। तो सबसे पहले तो तहे दिल से सब लोगों को गुड इवनिंग है मेरे भाई। और चलो सेशन की शुरुआत करते हैं। तो छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों को पता भी है लेकिन ज़रूरी भी है, वो ये है, अगर आपको Reasoning से रिलेटेड कोई डाउट है तो इस टेलीग्राम चैनल में बिल्कुल जुड़ना मत भूलिए। और Mahendras किसी प्रोडक्ट पर टेन परसेंट डिस्काउंट के लिए इस कूपन कोड का आप लोग यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए सब लोगों का स्वागत है यहाँ पे। तो चलो सेशन की शुरुआत करते हैं। और कल जो मैंने यहाँ पे क्वेश्चन दिया था, सेशन की शुरुआत उसी क्वेश्चन से मैं करता हूँ। तो कल मैंने आप लोगों को यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए दिया था। तो इसका आंसर कई सारे लोगों ने यहाँ पे करा भी था। कल इसमें क्या था, ट्रिपल सिक्स है तो छः और छः बारह और छः अठारह, मतलब यहाँ पे क्या आएगा, एट्टीन आएगा, है ना। तो आखिर का वर्ड ले लिया एन। सेवन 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 को अगर मैं जोड़ूं तो कितना आएगा, ट्वेंटी वन, है ना। तो ट्वेंटी वन का लास्ट वर्ड ई ले लिया। तो इसी तरह से अगर मैं जीरो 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 को जोड़ूंगा तो क्या बनेगा, जेड ई आर ओ। तो ये आखिर का वर्ड क्या है, ओ। तो ओ बिल्कुल यहाँ पे सही जवाब था। कल सब लोगों का जवाब बिल्कुल सही था यहाँ पे, ठीक है मेरे भाई। Good evening tips and tick साहब, पब्लिक टॉक साहब, लवली जी, गुड़िया जी, उदय साहब, सब लोगों को गुड इवनिंग है मेरे भाई। तो फटाफट से सेशन की शुरुआत का ये रहा पहला क्वेश्चन आपका आज का। इस क्वेश्चन की फिगर को ध्यान से देख लेना। मैंने इसका एक दूसरे शॉर्टकट में ही बता रखा है, लेकिन ये वाली फिगर क्या वो ही है या दूसरी है, उसको ध्यान से देख के बनाना, ठीक है ना। गलत मत कर देना, ऑप्शन देख के मत भटक जाना, ठीक है। सभी लोग पहले देखो, बताओ क्या बनेगा। देखो आप लोगों को मैंने एक शॉर्टकट बात बता रखी है, वो ये है, अगर मान लो दोनों साइड लाइन बराबर हों, मैं देखो सबको एक बार ये वाला बहुत बता दूं क्योंकि ये वाले क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पेपर में आते हैं। अगर मान लो दोनों साइड लाइन बराबर हो, जैसे यहाँ पे भी दो लाइन है और यहाँ पे भी सपोज करो दो लाइन हो, मतलब दोनों साइड लाइन कैसी हो, इक्वल हो। अगर सपोज दोनों साइड लाइन इक्वल हो तो क्या करोगे, तो क्या करोगे मेरे भाई, कुछ नहीं करोगे। सबसे जो भी बड़ा नंबर आएगा, कि बड़ा नंबर क्या आया सर, एक दो तीन, तो जो भी बड़ा नंबर आएगा उसका क्यूब मार दोगे अगर दोनों साइड लाइन बराबर है तो, ठीक है ना। जैसे इधर भी दो लाइन, इधर भी दो लाइन, तो दोनों साइड लाइन बराबर है तो बड़े नंबर का क्यूब मतलब सत्ताईस हो जाएगा, ठीक है। अगर दोनों साइड लाइन बराबर है तो दोनों साइड लाइन बराबर होने पे, यहाँ पे सब लोग sixty four sixty four answer कर रहे हो, सुनते नहीं हो मेरी बात। क्या ये बताओ यहाँ पे दोनों साइड लाइन बराबर है? अगर इधर भी आपकी तीन लाइन होती ठीक है, मतलब इधर की तरफ भी तीन लाइन होती है, एक दो तीन, और इधर की तरफ भी आपकी तीन लाइन होती है, एक दो तीन, तब आपका आंसर आता कि सिक्सटी फोर हो जाएगा। दोनों साइड लाइन जब बराबर होती तो चौंसठ हो जाता, जब दोनों साइड लाइन बराबर होती तो। लेकिन अगर दोनों साइड लाइन बराबर नहीं है तब क्या करोगे, तो उसको मैं सिखा दे रहा हूं मेरे भाई, उसको समझ लेना, ठीक है ना। दोनों साइड लाइन बराबर नहीं है, अगर दोनों साइड में देखो बार बार एक ही बात इसलिए बोलता हूं ताकि दिक्कत ना हो, दोनों साइड लाइन बराबर होने पर मैंने ये ट्रिक बताई है कि जो भी हाईएस्ट नंबर आए उसका क्यूब मार दो सत्ताईस। लेकिन अगर दोनों साइड लाइन बराबर नहीं होंगी, जैसे यहाँ पे दो हैं और यहाँ पे तीन है, तब क्या करोगे, उसको बहुत ध्यान से समझ लेना, दिक्कत से दिक्कत ना हो। तो पहले आप लोगों को ये तरीका तो आता ही है, ये तरीका तो आता ही है कि सर इसको कैसे करते हैं, इसको आखिर तक जोड़ देते हैं, तो ये तरीका आता ही है। तो पहले एक साइड को जोड़ो, एक साइड को जोड़ो कितना आएगा दस, फिर इस साइड को जोड़ो कितना आएगा दस, क्योंकि यहां से यहां तक का बन रहा होगा ना, पहले आपने यहां से यहां तक का बना लिया, अब यहां से यहां तक का भी बन रहा होगा, और इस लाइन को भी जोड़ो तो कितना आएगा दस, इस वाले फेस पर दस आ गया। लाइन लेकिन अगर बराबर हो तो टाइम वेस्ट मत करना, सीधे सीधे क्यूब कर देना लाइन बराबर हो तो। लेकिन लाइन बराबर नहीं हो तो क्या करोगे, तो इस लाइन को इस साइड को जोड़ो तो दस आ गया, इस साइड को जोड़ो, इस साइड को जोड़ो तो कितना आ गया, छह छह का पेयर बन गया, छह छह का पेयर बन गया, ठीक है। तो अब यहां पे कितने हो गए चौबीस, और यहां पे कितने हो गए तीस, तो चौबीस और तीस कितना होता है चौवन हो गए, कितने हो गए चौवन हो गए। और अंदर की तरफ जितने भी नंबर हैं या जितने भी हैं, क्योंकि वो डबल काउंट हो गए, एक इधर के लिए भी और एक इधर के लिए भी डबल काउंट हो गए, तो अंदर वाले जितने भी नंबर हैं उनको जोड़ लो, कितने हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, इसको घटा दो, सही जवाब आ जाएगा फोर्टी टू, बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है मेरे भाई, फोर्टी टू बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। हाँ निंजा जी गुड इवनिंग। तो बहुत गलती करी थी जिन लोगों ने भी, देखते ही सिक्सटी फोर आंसर कर रहे थे, थोड़ा सा ध्यान रखो। चलो ये बताओ, ये नॉर्मल है मेरे भाई, जल्दी से सब लोग इसका आंसर कर दो। यहाँ पे सब लोगों को तरीका समझ में आ चुका है अच्छी तरह से, लगभग लगभग लोगों का फोर्टी टू आंसर फिर आ गया था, ठीक है ना। उसके बाद में बहुत सही जा रहे हो, वेरी गुड, बहुत शानदार। चलो इसका जल्दी से बता दो, ये नॉर्मल है मेरे भाई, बच्चों वाला क्वेश्चन है, कर लोगे सीधा सीधा। देखो सीमा किसको घेरती है, बाउंड्री को। इसी तरह से फ्रेम किसको घेरता है, पिक्चर को। तो डी वाला बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, सीमा बाउंड्री को घेरती है, फ्रेम फोटो को घेरता है, ठीक है ना। चलो इसका जवाब बताओ, 56 से 41 बनाए, 94 से क्या बनेगा। आज तो मैंने केएफजी के ऊपर भी क्वेश्चन रखे हैं, आज के सेशन के क्वेश्चन मैंने केएफजी के ऊपर भी रखे हैं। केएफजी का बड़ा टेलर चल रहा है, बड़ी मूवी का नाम रहता है, तो मैंने आज उस पर भी क्वेश्चन बना रखा है मेरे भाई, आज उसका भी क्वेश्चन आपके सामने आएगा। लेकिन पहले जरा इसका सोचे, 56 से 41 बना है तो 94 से क्या बनेगा, जल्दी से बनाए, क्या लग रहा है। देखो टाइमर बाबू खत्म, देखो मेरे भाई 56 से 41 कैसे बनाए? अब यहाँ पे कुछ ना कुछ थोड़ा दूर जाना पड़ेगा तो सोचते हैं, ज़्यादा दूर नहीं जाना, केवल चार के मल्टीपल तक जाने की बात हो रही है कि ज़्यादा दूर नहीं है वैल्यू। तो छः और पाँच को अगर जोड़ दूं तो कितना होगा? ग्यारह। कितना होगा? ग्यारह। ग्यारह का चार गुना कितना होता है? चौवालीस। चौवालीस में से तीन माइनस कर दिए, इकतालीस आ गया। सेम कंडीशन मेरे भाई यहां पे लगा दो, सेम कंडीशन मेरे भाई यहां पे लगा दो, ठीक है। बहुत सारे लोग 89 89 ऐसा कर रहे हैं, मेरे भाई 89 नहीं हो जाएगा ऐसे। नौ और चार को जोड़ दो तो कितना हो गया? तेरह। तेरह का चार गुना बावन, बावन में से तीन घटा दो उनचास, बिल्कुल सही जवाब है। 49 is the right answer. 89 नहीं होगा मेरे भाई, 49 होगा। 89 नहीं होगा, 49 होगा। यहाँ पे रश्मि सोनी जी, राहुल जी, कल्याण जी, सलोनी जी, अंजलि जी, पब्लिक टॉक साहब, राहुल चौरसिया, इस्माइली जी, सब लोगों का जवाब आ रहा है 89 नहीं है, 49 है मेरे भाई। माइनस नहीं कर दिए पांच नंबर बस। बताएं इसमें कितने ट्राइंगल होंगे, इसमें कितने ट्राइंगल होंगे? हाँ बिल्कुल सही जवाब, 49 इज द राइट आंसर। इसमें नंबर ऑफ ट्राइंगल बताने हैं मेरे भाई, सोच के बताना, गलत नहीं करना, सोच के आराम से चिल मार के बताना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। सोचो इसमें कितने ट्राइंगल्स हैं। देखो टाइमर बाबू हो गए खत्म, 20 सेकंड में करने वाली बात है। देखो सबसे पहले तो इस लाइन को गिन लो, इतना छुटकू मैया, तो इस छुटकू मैया में कितने हैं? छह हैं। अब मान लो ये सारी रामायण कुछ नहीं है, मान लो ये सब कुछ भी नहीं है, तो अगर मैं बड़े के पॉइंट ऑफ व्यू पे गिनूं तो बड़े के पॉइंट ऑफ व्यू पे भी कितने हैं? तो अभी छह हैं, तो यानी कि बारह तो यही हो गए, बारह तो यही हो गए, ठीक है ना। ये पूरा बड़ा, ये इधर की तरफ बड़ा और ये इधर की तरफ बड़े वाले पॉइंट ऑफ व्यू पे दिए, तो बारह तो यही हो गए। बारह के बाद ये तेरह, ये चौदह और ये पंद्रह, और बाकी कोई और बनेगा नहीं क्योंकि ऑलरेडी सारे बड़े वाले काउंट हो चुके हैं, तो फिफ्टीन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, पंद्रह इज द राइट आंसर. पंद्रह बनने मेरे भाई, पंद्रह। इसमें बताएं, देखो के एफ जी का क्वेश्चन आ गया, अरे ये बड़ी जल्दी आ गया आज, तो बड़े बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन बनाए हैं आज, सोचो जल्दी से। गुड इवनिंग रश्मि जी, सौरभ साहब बिल्कुल टिप्स एंड ट्रिक्स आपके भी क्वेश्चन आ गए। लॉजिक कुछ है जो पेपर का ही है, बस नाम बदल दिया है, एग्जामिनर भी यही करता है, लॉजिक मुश्किल नहीं है, बस नाम बदला है मैंने। के एफ जी रख दिया, डी डी एल जे रख दिया। जल्दी से बताओ, के एफ जी से आई आई ई लगाए, डी डी एल जे से क्या बनेगा? जल्दी से बताओ क्या बनेगा। अब यहां पे बताओ क्या बनने वाला है मेरे भाई। अब देखो ये सारे क्या हैं, ये सारे वॉवेल हैं, दिख रहे हैं, थोड़ा सा दिमाग दौड़ाओ, ये सारे वॉवेल हैं और इत्तेफाक जैसी चीज पेपर में नहीं होती, इस चीज को अपने दिमाग में रखना। इत्तेफाक जैसी चीज कभी जिंदगी में पेपर में नहीं होगी, इस चीज को हमेशा याद रखना। तो हर किसी का नेक्स्ट वॉवेल है, लॉजिक बहुत सिंपल है, हर किसी का नेक्स्ट वॉवेल है, ऐसा कोई बहुत मुश्किल क्वेश्चन नहीं बना दिया है मैंने कि बिल्कुल जिंदगी में नहीं होगा। लाओ मैं आज रॉकेट साइंस पढ़ाऊंगा, बड़ा ये मैं Reasoning ही पढ़ाऊंगा, उसी काम के लिए आता हूं, तो रॉकेट साइंस नहीं है, हर किसी का नेक्स्ट वॉवेल है। के के बाद अगला वॉवेल क्या आता है?
के की वैल्यू ग्यारह अच्छा ग्यारह के बाद अगला वॉवेल तो may be A E I O U हो जाएगा ना, ए ई आई ओ और यू, तो यहाँ पे थोड़ा सा ओ आएगा मेरे भाई, थोड़ा सा मुझसे गलती हो गई, ओ आएगा, ठीक है ना, ओ आएगा, ओ आएगा, ओ आएगा। यहाँ पे आगे आगे जी है और यहाँ पे क्या है, सी है, तो एफ के बाद अगला प्लेस वैल्यू, हाँ तो यहाँ पे एफ की वैल्यू छः, चलो चलो चलो, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ये कर दिया है कि हर किसी का पीवीएस कर दिया है, है ना, थोड़ा सा आगे वाले की जगह पीछे वाले बन गए जल्दी जल्दी में। ये हो गया यहाँ पे के एफ जी का, यहाँ पे ग्यारह छः सात था, यहाँ पे पाँच छः नौ पाँच पाँच डाल दिया, मैं अगला वाला डाल रहा था और यहाँ पे मैंने सबके पीवीएस वाले डाल दिए। चलो कोई नहीं है तो पीवीएस वाले ले लेते हैं मेरे भाई, हर किसी का पीवीएस वॉवेल है, ठीक है, लॉजिक ये है, अगला नहीं पिछला है, बिल्कुल बिल्कुल प्रिया जी बोल रही हैं सर अगला नहीं पिछला ले लो, बिल्कुल पिछला ही है, बिल्कुल सही बात है, पीवीएस ले लेते हैं। तो के के पीछे चले जाओ तो उसके पहले क्या आता है आई, एफ के पहले ई, जी के पहले कौन सा वॉवेल होता है ई। तो इसी तरह से यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो डी के पहले क्या आएगा ए, डी के पहले क्या आएगा ए, एल की बारह, बारह के पहले ग्यारह मतलब आई, और दस के पहले भी ग्यारह, यानी कि सेकंड वाला बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा ए ए आई आई। सी वाला क्यों होगा, ए ए ई आई क्यों होगा, एल की वैल्यू तो बारह है ना, बारह के बाद तो आपका आई दिख जाएगा, बारह के पहले तो ए ए डबल आई होगा, ए ए डबल आई होगा, ए ए ई आई क्यों होगा, डी डी एल जे है मेरे भाई, डी डी एल जे है ना, उसके पीवीएस है तो आई आ जाएगा, ए डबल आई बी वाला बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। हम्म ए ए ई आई नहीं होगा। फंसे तो वहीं पे जहां पे फंसाना चाहता था, फंसे तो वहीं पे। देखो पीवीएस वाले में यही बच्चा गलती कर देता है, आई लगा देता है, बी वाला बिल्कुल सही जवाब है। चलो बढ़िया लगा क्वेश्चन, देखो बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन ला रहा हूं तुम लोगों के लिए एकदम बना के, बढ़िया लॉजिक के एकदम शानदार क्वेश्चन। सारे वॉवल थे ना तो हम लोगों को वॉवल पे ही जाना था, लॉजिक मुश्किल था ही नहीं अपना। मास्टर को छह बोला गया है, फ्रीडम को पच्चीस बोला गया है, हीरो को क्या बोला जाएगा। यहाँ पे सबको क्लियर है, राहुल चौरसिया जी, गुड़िया जी, बिल्कुल अंजलि जी, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। चलो बताओ इसका मेरे भाई, मास्टर को छह बोला गया, अब इसका क्या होगा? तो यहां पे भी वही है, यहां पे भी सेम वॉवेल वाला कॉन्सेप्ट है, all vowels addition, vowels place value addition, ये लॉजिक है बस। मतलब कैसे, इसमें देखो ए में कितने हैं पांच और इसमें कितना है बीस, बीस और पांच को जोड़ दो है ना, सॉरी यहां पे कौन कौन से वॉवेल हैं, वॉवेल देखो ओनली वॉवेल, ये एक है और ये दो है, दो वॉवेल है ना ए और ई, तो इन दोनों को जोड़ दो तो कितना हो जाएगा पांच और एक छह हो जाएगा, ठीक है, वॉवेल जोड़ो बस। यहां पे पांच और पांच दस, दस और पंद्रह पच्चीस हो गया, यहां पे पांच और पंद्रह जोड़ दो तो बीस बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, twenty is the right answer. Clear है मेरे भाई? इसका बताओ दो के अपोजिट में क्या आएगा, डाइस का क्वेश्चन है, दो के अपोजिट में क्या आएगा मेरे भाई, दो के अपोजिट में क्या आएगा, दो के अपोजिट में यहां पे क्या आएगा, ओके वंदना जी, मौसा जी बोल रहे हैं भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, लवली जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सब लोग जुड़े हुए हैं। देखो जब भी दोनों पासे में एक नंबर कॉमन हो, दो के अपोजिट ने पूछा है, जब भी एक पासे में दो नंबर कॉमन हो तो या तो वहां से क्लॉक जाओ या वहां से एंटी क्लॉक जाओ तो भी बात बन जाएगी। तो अगर आप एंटी क्लॉक भी जाओ या क्लॉक जाओ, कैसे भी याद रख लो। तो पाँच तीन दो पाँच चार छः, तो दो के अपोजिट में क्या आएगा, छः आएगा। सीधे सीधे आप बोल सकते हो six is the right answer, ठीक है ना, कोई मेहनत नहीं है। अब ये सीरीज बहुत शानदार है, अब ये सीरीज बहुत शानदार है, इसका पैटर्न नहीं मिल पाएगा, ठीक है ना, इसका पैटर्न आसानी से नहीं मिल पाएगा। बहुत शानदार सीरीज है, आसानी से इसका लॉजिक नहीं ढूंढ पाओगे। बहुत शानदार क्वेश्चन है, इसमें पूरा दिमाग लग जाएगा, आसानी से नहीं ढूंढ पाओगे मेरे भाई, इसमें पूरा दिमाग लगेगा, आसानी से नहीं आएगा ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आसानी से नहीं आएगा। देखो इधर, यहां पे क्या है, तेईस है, अट्ठाईस है, अड़तीस है, उनचास है और सिक्सटी टू है। एग्जामिनर ने पूछा आगे क्या आएगा, यहां पे आपने अंतर करा तो पांच आया, यहां पे आपने अंतर करा तो दस आया, यहां पे आपने अंतर करा तो ग्यारह आया और यहां पे आपने अंतर करा तो तेरह आया। अब सीरीज में सर लॉजिक ही समझ में नहीं आ रहा कैसे बढ़ रहा है, सर लॉजिक ही समझ में नहीं आ रहा कैसे बढ़ रहा है। तो मेरे भाई इन दोनों नंबरों को जोड़ दो, तो दो और तीन कितना हो गया पांच। मेरे भाई इन दोनों नंबरों को जोड़ दो तो दो और आठ कितना हो गया दस। मेरे भाई इन दोनों नंबरों को जोड़ दो तो आठ और तीन कितना हो गया ग्यारह। मेरे भाई इन दोनों नंबरों को जोड़ दो तो नौ और चार कितना हो गया तेरह। तो अब की बार अंतर कितने का आ रहा होगा, आठ का अंतर आ रहा होगा, क्योंकि छह और दो कितना होता है आठ होता है। तो राइट आंसर क्या होगा सेवेंटी, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, seventy is the right answer. बताओ लॉजिक कैसा लगा? 85 नहीं होगा मेरे भाई, 85 नहीं होगा रश्मि जी, 85 नहीं होगा, 70 बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन है, बहुत शानदार क्वेश्चन, ठीक है ना। सेवन एट्टी फाइव जनरल वे में बच्चा आंसर करता है इसका, 85 नहीं है इसका आंसर। नए पैटर्न पर क्वेश्चन है, बिल्कुल एकदम बढ़िया, ठीक है ना। इसमें बताओ कितने ट्राइंगल्स है मेरे भाई, इसमें नंबर ऑफ ट्राइंगल्स कितने होंगे, इसमें आराम से गिनो, नंबर ऑफ ट्राइंगल ढूंढो, नंबर ऑफ ट्राइंगल कितने दिख रहे हैं, जल्दी से सोच के बताओ कितने ट्राइंगल्स दिख रहे हैं आप लोगों को, पहले ही बताओ नंबर ऑफ ट्राइंगल्स कितने हैं इसमें। देखो सोचो, सबसे पहले सूखे सूखे वाले गिना करो जो आंखों से दिख जाएं, जो सूखे सूखे वाले गिना करो जो आंखों से दिख जाएं। तो अगर मैं आंखों से देखूं तो तीन और तीन छह और चार दस, सीधे सीधे दस दिख गया। एक और दो कितना हो गया तीन हो गया, सीधे सीधे तीन दिख गया। अब सर बड़े वाले के पॉइंट ऑफ व्यू पे भी ये भी बन रहा है आपका तीन, एक और दो कितना होता है ये भी तीन हो जाएगा, बड़े वाले के पॉइंट ऑफ व्यू पे भी तीन, तो दस और छह सोलह तो हो गए। सोलह के बाद ये सत्रह और ये अठारह हो गया, बोलो हाँ कि ना। पूरी क्लास को आई होप सो अठारह दिख गए होंगे, है ना। और ये बड़ा वाला भी अठारह में काउंट हो चुका है, अठारह हो गए। अठारह के बाद ये वाला गिनो मेरे भाई, बड़ा वाला काउंट हो गया लेकिन ये वाला नहीं हुआ तो उन्नीस।
ये वाला गिनो तो कितना हो गया, 20 हो गया, 20 हो गया। अब देखो यहाँ पे 20 प्लस भी हैं, बिल्कुल देखो 20 से ज्यादा है, लेकिन मैं सारे गिनवा दूं आपको, 20 के बाद में ये वाला भी गिना जाएगा, क्योंकि बड़ा वाला तो सर आप काउंट कर चुके हैं 3 में, लेकिन ये वाला तो काउंट नहीं हुआ ना जो इन दोनों को मिला रहा है, तो ये 21 हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, 22 हो जाएगा, क्योंकि ये वाला भी काउंट होगा मेरे भाई। तो इसका सही जवाब 20 प्लस हो जाएगा, सीधे सीधे डी वाला बिल्कुल सही जवाब है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। इसका जवाब बताएं, मैथमेटिकल सीरीज का एक क्वेश्चन है आपके सामने, इसका जवाब यहां पे क्या होगा, इसका जवाब बता दो मेरे भाई क्या बनने वाला है। कैलकुलेशन करना है जल्दी से, किसकी वैल्यू क्या है पुटअप करो और आंसर करो, गुणा भाग करके मेरे भाई। देखते हैं किसकी कैलकुलेशन तेज। देखो टाइमर बाबू खत्म, टाइमर बाबू खत्म। तो 36 बी का मतलब है प्लस 13, सी का मतलब है माइनस 7, डिवाइड का डी का मतलब है इंटू 8, ए का मतलब है डिवाइड, फिर आता है 2, बी का मतलब है प्लस और 14। इसको सॉल्व करना है, सबसे पहले डिवाइड सॉल्व होगा, तो यहाँ पे डिवाइड अगर मैं करूंगा तो यहाँ पे रह जाएगा 4, 4 सत्ते अट्ठाईस, सीधे सीधे बोल दिया है ना। अब मेरे पास जो क्वेश्चन है वो सिर्फ इतना है नॉर्मली, सही है, ठीक है सर। अब मैं अगर सोचो प्रैक्टिकली देखो, ओरल निपटाओ, ओरल 13 14 जोड़ दोगे तो कितना हो जाएगा, 13 14 जोड़ के 27 होगा, यानी कि 27 प्लस का होगा और एक 28 का रह जाएगा। 36 प्लस 27 माइनस 28, तो सीधा सीधा मैं डायरेक्ट बोल दूं 35 हो गया। 35 is the right answer. बोलो हाँ या ना। आप लोग कैलकुलेशन को जितना छोटा करोगे उतना आपके लिए फायदेमंद होगा। मैंने क्या करा, सीधे सीधे यहां पे डिवाइड लगाया सबसे पहले, तो 4 आ गया, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस के बाद यहां पे प्लस 14 था, 13 14 जोड़ दिया, कितना हो गया, 27 हो गया। एक नंबर ज्यादा अंतर पड़ा तो माइनस का एक आएगा तो सीधे 35 आ गया, खत्म मेरे भाई, ठीक है। इसका जवाब बताओ, 1272 का कैलेंडर कब रिपीट करेगा, 1272 का कैलेंडर कब रिपीट करेगा? गुड इवनिंग प्रदीप साहब, 1272 का कैलेंडर कब रिपीट करेगा ये बताना है आपको। In which year 1272 calendar will be repeated? मेरे भाई टाइमर खत्म। देखो पूरी क्लास को एक बात पता है, जो शॉर्टकट पता है, लीप ईयर रिपीट करता है 28 साल बाद, लीप ईयर के एक साल बाद वाला रिपीट करता है 6 साल बाद, लीप ईयर के 2 साल बाद वाला रिपीट करता है 11 साल बाद, और लीप ईयर के 3 साल बाद वाला रिपीट करता है 11 साल बाद। ये कैलेंडर का रिपीटेशन नॉर्मल है। लेकिन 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 बात यही है, लेकिन मेरे भाई अगर मैं इसमें जोड़ूंगा 28 तो आएगा 1300, और 1300 अगर कभी कोई सेंचुरी फंस जाए, कभी कोई सेंचुरी फंस जाए जो कि ऑर्डिनरी हो, ऑर्डिनरी सेंचुरी मतलब जो 400 से डिवाइड ना हो, जो 400 से डिवाइड ना हो, जो 400 से डिवाइड ना हो तो उस केस में आप क्या करोगे, उसको ऑर्डिनरी सेंचुरी बोलोगे। तो ये 400 से डिवाइड है नहीं है, तो उस केस में आप लीप ईयर में 28 नहीं जोड़ोगे बल्कि क्या जोड़ोगे, 40 जोड़ोगे, अगर आपकी सेंचुरी इस तरह की पड़ गई जो कि ऑर्डिनरी सेंचुरी होगी। इसको याद रखना होगा कि 1300 में क्या होगा, 1300 में ये होगा कि 1300 लीप ईयर नहीं पड़ेगा क्योंकि इसमें 1300 में फरवरी 28 दिन की होगी। तो यहाँ पे आप कितना जोड़ोगे मेरे भाई, तो यहाँ पे आप जोड़ोगे कितना, 40, तो इसका सही जवाब होगा 1312। 1312 इज द राइट आंसर। इस बात को हमेशा याद रखना, 28 हर जगह नहीं जोड़ते हैं मेरे भाई, ठीक है ना। ये जो भी 1300 और ए आंसर कर रहे हो उन सबका जवाब क्या है, गलत है, ठीक है। तो ध्यान रखना, अगर कभी भी आप 40 28 जोड़ो और ऑर्डिनरी सेंचुरी आ जाए, जैसे अगर मैं 1872 में 28 जोड़ू तो मेरे सामने क्या आएगा, 28 जोड़ के 1900, 1900 ऑर्डिनरी सेंचुरी ईयर है, तो इसका कैलेंडर भी 40 साल बाद रिपीट करेगा, मतलब कितना आएगा, 2012, 1912 सॉरी, ठीक है मेरे भाई। तो ध्यान रखना इस बात को। चलो इसमें त्रिभुजों की संख्या बता दो बस। देखो ये जरूरी जानकारी है राहुल साहब, है ना राहुल साहब, ये जरूरी जानकारी है कि नहीं है? बिल्कुल प्रीति जी, अंकुर जी, बहुत सही जवाब आ रहा है, शानदार। ये जरूरी जानकारियां हैं जिससे आप लोगों की नॉलेज इनहेंस हो, वरना बच्चा 28 जोड़ के निकल लेता है। ये नॉर्मल क्वेश्चन जल्दी से बता दें। देखो ये वाला पैटर्न भी आप लोगों को अच्छी तरह से आता होगा, आप लोगों को इसमें अच्छी तरह से बताए, जब भी ट्रायंगल का वे आता है तो सर ने हमें एक बात बताई थी टू एन माइनस फाइव। तो सबसे पहले तो इसमें टू एन माइनस फाइव के कॉन्सेप्ट से निकाल दोगे आप, कितने हैं, नौ दूनी अठारह माइनस पाँच, तो अठारह में से पाँच गए तो कितने आए, तेरह, तेरह तो ये गए, तो मतलब तेरह तो यहाँ तक हो गए सीधे सीधे। उसके बाद ये हो गया चौदह, ये पंद्रह, ये सोलह, ये सत्रह, सत्रह ये गए। सत्रह के बाद मेरे भाई, मेरे भाई, मेरे दोस्त, सत्रह के बाद ये हो गया अठारहवां, क्योंकि ये बन गया, और ये हो गया उन्नीसवां, तो इसका सही जवाब है उन्नीस बन रहे हैं, नाइनटीन इज द राइट आंसर. बीस नहीं बन रहे, देखो कुछ लोग अभी बीस बन रहे हैं, उन्नीस आ रहा है मेरे भाई। इसमें बताएं कितने ट्राइंगल्स होंगे, इसमें नंबर ऑफ ट्राइंगल्स कितने हैं मेरे भाई, इसमें जल्दी से बता दूं, सत्रह नहीं आएगा, उन्नीस आएगा मेरे भाई, बीस नहीं आएगा। जल्दी से इसमें बताओ कितने बनेंगे, इसमें कितने ट्राइंगल्स हैं जो सीधे सीधे दिखें, जो सीधे सीधे दिखें। देखो पहले सूखे सूखे वाले गिनो जो दिख रहे हैं, एक और दो यहाँ पे कितना है तीन, एक और दो यानी कि बड़े वाले के पॉइंट ऑफ व्यू पे यहाँ पे भी कितना है तीन, तो तीन और तीन छह तो यही हो गए, छह सात, फिर ये पूरा बड़ा ये वाला आठ, ये वाला छोटा वाला नौ, और फिर पूरा बड़ा कितना दस। तो आई होप पूरी क्लास को दस दिख गए। ये ग्यारह, ये बारह, और अगर इस पूरे को जोड़ दूं तो ये कितना हो गया थर्टीन बन रहे हैं, तेरह बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, क्वेश्चन खत्म, तेरह बन रहे हैं मेरे भाई, ठीक है। इसका बताएं, डिक को पच्चीस बोला गया है, कट को उनचास बोला गया है, किक को क्या बोला जाएगा?
देखो ये क्वेश्चंस तो अब रट लो आप लोग, इन क्वेश्चनों को रट लो। अगर मैं कभी आपसे दोबारा भी पूछूं तो ये तो झट से आंसर आ जाना चाहिए, इसमें अब गिनवाने की जरूरत होनी नहीं चाहिए मेरा ख्याल है, ठीक है ना, इसमें गिनवाने की जरूरत होनी नहीं चाहिए। टाइमर मैंने दोबारा शुरू कर दिया है, सोच के आंसर बताओ। डिक को 25 बोला गया है, कट को उनचास बोला गया है, किक को क्या बोला जाएगा मेरे भाई? सोच के आंसर करना बहुत खूबी से, बताएं क्या बनेगा मेरे भाई, सोच के। 13 बन रहा है, डबल जीरो बन रहा है, अभी इसका आंसर नहीं आया किसी का, सोच रहे हैं। देखो कुछ नहीं है, सबको जोड़ो, सबकी प्लेस वैल्यू। 4 9 7 कितना होता है, नौ और चार, नौ और सात सोलह और चार बीस, बीस पांच जोड़ दिया कितना बन गया पच्चीस, पांच एक्स्ट्रा जोड़ा है बस। तीन इक्कीस बीस कितना होता है, चौबीस और, अ, बीस चौवालीस, चौवालीस में पांच जोड़ दो उनचास बन गया। कोई स्क्वायर का पैटर्न है ही नहीं, ऑप्शन स्क्वायर में है ही नहीं, तो स्क्वायर कहां से ले लोगे। तो ग्यारह नौ तीन और ग्यारह इन सबको जोड़ दो, ग्यारह और ग्यारह कितना हो गया बाईस, बाईस और नौ इकतीस, इकतीस और तीन पैंतीस, नहीं चौंतीस, चौंतीस में पांच जोड़ दो उनतालीस हो गया। Thirty nine is the right answer, खत्म कहानी, कुछ है ही नहीं। इसका बताएं, सिट को आठ बोला गया है, टॉय को दस बोला गया है, विप को क्या बोला जाएगा? सिट को आठ बोला गया है, टॉय को दस बोला गया है, विप को क्या बोला जाएगा? वीआईपी को, सॉरी विप नहीं, वीआईपी को क्या बोला जाएगा, इसका बता दो मेरे भाई। सिट मीनिंग आठ, टॉय मीन दस, वीआईपी क्या? अब देखो सीधा सा है, यहां पे अगर आप सबकी प्लेस वैल्यू जोड़ोगे तो दिक्कत होगी, है ना। तो बस शुरुआत के दो नंबरों की प्लेस वैल्यू जोड़ के पीछे वाली घटा दी है, क्योंकि उन्नीस बीस सिमिलर है, बस एक नंबर और ज्यादा जा रहा है तो आठ गया वो, सीधी सी बात है। तो इसी तरह से बाईस और नौ को जोड़ के सोलह की प्लेस वैल्यू घटा दो, तो बाईस में से सोलह घटा दो पहले, तो कितना आएगा आपका, बाईस में से सोलह अब आपका जाएगा तो ये हो जाएगा छः, तो नौ और छः कितना हो गया पंद्रह, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, fifteen is the right answer, खत्म कहानी, पंद्रह बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बहुत सिंपल था। डी वाला नहीं आ रहा, वीआईपी को नवीन बोलते हैं, अच्छा नवीन साहब बहुत तेज, ठीक है ना। तो I hope यहां तक मेरी बात समझ में आ गई होगी। स्टार्टिंग के दो जोड़े हैं, पीछे वाला घटा दिया है, पंद्रह होगा, ठीक है। चलो इसका बताएं, बाईस बारह तेरह नौ इक्कीस सात सोलह पच्चीस छः बारह तेरह बारह उन्नीस, क्या बनेगा अलग अलग क्या है? बारह तेईस नौ इक्कीस सात सोलह पच्चीस छः बारह तेरह बारह उन्नीस, अलग क्या है? ऑड वन आउट छाटना है इसमें। टाइमर बाबू खत्म, सोचो अब क्या अलग लग रहा है। अब देखो मैं प्राइम नंबर के पॉइंट ऑफ व्यू पे छाटूं तो सर यहां पे अब प्राइम नंबर के पॉइंट ऑफ व्यू पे छट सकता है। सोचो इधर, इसमें एक प्राइम नंबर है, इसमें भी एक प्राइम नंबर है, इसमें भी एक प्राइम नंबर है, इन सब में एक एक प्राइम नंबर है, लेकिन इसमें कोई भी प्राइम नंबर नहीं है। तो सही आंसर क्या हो सकता है? सी हो सकता है, ठीक है ना।
ठीक है, सी हो जाएगा। लेकिन मेरे भाई अब इसमें कुछ और भी लॉजिक सोचो, कुछ एक और लॉजिक है। देखो इस क्वेश्चन में आज जो मैं क्वेश्चन लाया हूं इसमें दो दो लॉजिक लग रहे हैं। एक लॉजिक तो आपने ये भी देख लिया, अब एक और लॉजिक देखो। एक और लॉजिक क्या है, अगर मैं यहां पे सबका टोटल करूं, देखो अगर मैं यहां पे सबका टोटल करूं तो तेईस और नौ कितना हो जाएगा इकतीस, और तेईस और नौ कितना हो जाएगा आपका बत्तीस, बत्तीस और बारह चौवालीस। यहां पे भी अट्ठाईस और सोलह कितना हो जाएगा चौवालीस, यहां पे भी कितना हो जाएगा चौवालीस। यहां पे टोटल चौवालीस नहीं बन रहा तो अभी यही अलग हो जाएगा। मतलब इस क्वेश्चन पे एक साथ दो दो लॉजिक लग रहे हैं। ठीक है मेरे भाई, इस क्वेश्चन पे एक साथ दो दो लॉजिक लग रहे हैं। इसमें नंबर ऑफ ट्राइंगल बताओ मेरे भाई, इसमें नंबर ऑफ ट्राइंगल कितने होंगे बताएं, इसमें नंबर ऑफ ट्राइंगल कितने हैं, नंबर ऑफ ट्राइंगल कितने बनने वाले हैं इसमें बताएं, नंबर ऑफ ट्राइंगल कितने होंगे। देखो पहले सीधे सीधे सूखे सूखे वाले गिन लो, सूखे सूखे कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस वो हैं जो सीधे सीधे दिख रहे हैं। आपने बोला ठीक है। दस के बाद अब कहां पे हमें और दिख सकते हैं तो उसको देखते हैं पहले। दस के बाद अगर मैं इधर को जोड़ दूं तो ये ग्यारह बन जाएगा, ठीक है। अगर मैं इसको जोड़ दूं तो ये कितना बन जाएगा, तो ये बारह बन जाएगा, सही है, ठीक है। अब इसके बाद में अगर इसको यहां तक जोड़ दूं तो ये तेरह, अगर मैं इसको इधर की तरफ जोड़ दूं आगे तक तो ये चौदह, तो थर्टीन ये हो गए और फोर्टीन ये हो गए। I hope यहां तक सबको दिख गए होंगे। फोर्टीन के बाद में एक नीचे की तरफ भी सेम कंडीशन होगी, ये हो गया फिफ्टीन, और एक इधर की तरफ भी सेम कंडीशन होगी, ये हो गया सिक्सटीन। I hope यहां तक मेरी बात समझ में आई होगी। एक ऊपर, एक इधर, एक इधर, एक इधर, सोलह दिख गए। सोलह के बाद में जो रह जाता है जनरल वे में वो ये वाला है ना, देखो बड़ा वाला बन रहा है कि नहीं बन रहा है, एक आप खुद ही देखो, ये हो गया आपका सत्रह, और एक सेम कंडीशन मेरे भाई ये भी है, सेम एक ये भी है, तो ये हो गया अठारह। Eighteen is the right answer, अठारह बन रहे हैं, अठारह बन रहे हैं, सोलह नहीं बन रहे हैं, ठीक है ना। अठारह बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसमें बताएं छत्तीस का अगर पैंतालीस से रिलेशन है तो पच्चीस का किससे, छत्तीस का अगर पैंतालीस से रिलेशन है तो पच्चीस का किससे होगा बताओ आप लोग। छत्तीस का पैंतालीस से रिलेशन है तो पच्चीस का किससे होगा, छत्तीस का पैंतालीस से रिलेशन है तो पच्चीस का किससे होगा बताओ, किससे बनेगा। देखो छत्तीस से पैंतालीस हो रहा है, नौ जुड़ रहा है, तो इधर भी नौ जोड़ दूं सर चौंतीस हो जाएगा, लेकिन थर्टी फोर ऑप्शन में नहीं है, अब कुछ और सोचना पड़ेगा। अब थर्टी फोर तो ऑप्शन में है नहीं, तो अब दिमाग कुछ और लगाना पड़ेगा। आप क्या लगा सकते हो, तो मेरे भाई अगर मैं तीन और छः दोनों का स्क्वायर जोड़ दूं तो मैं सोचता हूं तो छत्तीस और नौ कितना हो गया पैंतालीस। तो इसी तरह से अगर मैं दो और पाँच दोनों का स्क्वायर जोड़ दूं तो पच्चीस और चार कितना हो जाएगा उनतीस। Twenty nine is the right answer, twenty nine option में भी है, दोनों का स्क्वायर जोड़ रहे हैं और कुछ नहीं है, ठीक है ना। इसमें और बताएं, इसमें अलग क्या होगा, ट्वेंटी नाइन होगा मेरे भाई, थर्टी नहीं होगा। यहाँ पे निंजा जी, प्रदीप साहब, दिलशाद जी, दानिश अली, सब लोगों का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। राधा जी का जवाब बिल्कुल सही है। थर्टी नाइन वो आप लोगों का जो होगा ट्वेंटी नाइन होगा। इसमें अलग क्या है, अब यहाँ पे बताओ अलग क्या है, ऑड वन आउट शॉर्ट हो जल्दी से। अब देखो ये सीधा सीधा है, अगर आप इन दोनों नंबरों को जोड़ोगे तो अभी 19 आएगा, 19 में से 0 घटाओगे तो अभी 19 आएगा, पिचानवे का 5 गुणा भी 19 होता है, लेकिन अगर 19 में 0 का गुणा कर दोगे तो 0 आता है मेरे भाई, अलग डी वाला हो जाएगा, डी वाला अलग है, खत्म कहानी हो गई। इसका बताएं, इसका जवाब क्या होगा? इसका जवाब यहां पे अब क्या होगा? ओरल पढ़ना, ओरल पढ़ के जितना बना सकते हो उतना बनाओ, ओरल पढ़ के जितना निपटाओगे दिमाग उससे ज्यादा चलेगा। ए डी का भाई है, ओके, ए जो है डी का भाई है, ठीक है, डी बी के पापा हैं और बी और सी बहनें हैं, तो सी ए का कैसे संबंधित है? सी के बारे में पूछा गया है, सी ए से कैसे संबंधित है? तो मेरे भाई बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर बोलोगे तो डायग्राम भी बना दे रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं है। ए जो है वो डी का भाई है, डी बी और सी के पापा हैं और बी और सी बहनें हैं, तो भैया सी ए से कैसे संबंधित है? सी ए की क्या है? नीस है, niece is the right answer, niece लग रही है, ठीक है ना, नीस लग रही है, और सी और ई बहनें हैं। देखो नेफ्यू आंसर आ रहा है कुछ लोगों का, तो नीस लग रही है, नीस बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है मेरे भाई, niece is the right answer. इसमें बताएं कितने ट्राइंगल्स होंगे, इसमें नंबर ऑफ ट्राइंगल्स बताने हैं अब आपको, बताएं इसमें नंबर ऑफ ट्राइंगल्स कितने बनने वाले हैं। यहाँ पे निंजा जी, विष्णु गुप्ता जी, नितिन जी, रितेश जी, प्रीति जी, मानसी जी, गुड़िया जी, सब लोगों का जवाब बिल्कुल सही आया है। बस यहाँ पे थोड़ी सी डिजाइन बढ़ा दी गई है और कुछ नहीं है, नई बात है ना, कोई बहुत बड़ी रामायण नहीं कर दी है यहाँ पे। चलो इसका सोचो, देखो यहाँ पे आप लोगों को पता है यहाँ पे चार दूनी कितना होता है आठ, और यहाँ पे चार दूनी कितना होता है आठ। आठ के बाद अगर मैं इन दोनों पॉइंट ऑफ व्यू पे जोड़ूं तो एक ये बन जाएगा और एक ये बन जाएगा, तो दो ये हो जाएंगे, तो कितने हो गए अठारह हो गए, सीधे सीधे अठारह हो गए, आठ और आठ सोलह, दो ऊपर नीचे बन गए तो अठारह। अठारह के बाद ये उन्नीस में आए, यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो एक और दो जोड़ के तीन हो जाते हैं, एक और दो जोड़ के तीन हो जाते हैं, और एक और दो जोड़ के तीन हो जाते हैं, तो उन्नीस में ये तो उन्नीस हो गए, उन्नीस और नौ ये मिल जाएंगे, मतलब उन्नीस और नौ अट्ठाईस तो सीधे सीधे दिख गए। I hope पूरी क्लास को अट्ठाईस दिख चुके होंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी अट्ठाईस तक। यहाँ पे आंसर आने शुरू हो गए हैं। अट्ठाईस के बाद में ये वाला भी तो जुड़ेगा, बोलो हाँ या ना, और उसके बाद में एक ये वाला भी जुड़ेगा, दिखा? I hope दोनों जो हिडन वाले हैं वो भी दिख गए होंगे। बाकी अट्ठाईस तो सूखा सूखा था, तो ये दो हिडन वाले और थे, तो thirty is the right answer, तीस बन रहे हैं, अट्ठाईस नहीं तीस इज द राइट आंसर होगा। क्लियर है मेरे भाई, तीस बन रहा है। चलो इसका जवाब बताएं, इसका जवाब यहाँ पे क्या होगा? छह को दो सौ बावन बोला गया है, पांच को क्या बोला जाएगा? छह को दो सौ बावन बोला गया है, पांच को क्या बोला जाएगा? बताओ सोच के। छह को दो सौ बावन बोल रहा है सामने वाला, मैं बोल रहा हूं छह तो दो सौ बावन है, पांच क्या होगा? ऑप्शन डी बिल्कुल यहाँ पे सही जवाब आया सभी लोगों का, थर्टी is the right answer. बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। अब इसमें टाइमर बाबू खत्म हो गए हैं, इसमें सोचो दिमाग लगा के, छह को दो सौ बावन सामने वाला बोल रहा है तो पांच को क्या बोलेगा? देखो वैल्यू बड़ी है, वैल्यू बड़ी कब होती है? क्यूब या स्क्वायर से। वैल्यू बड़ी कब होती है? क्यूब या स्क्वायर से। तो यहाँ पे छह का क्यूब प्लस छह का स्क्वायर कर दूं, दो सौ सोलह में छत्तीस जोड़ दूं तो दो सौ बावन बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा? तो सेम पाँच का क्यूब प्लस पाँच का स्क्वायर कर दूं तो यहाँ पे एक सौ पच्चीस में मैं कितना जोड़ दूं, पच्चीस जोड़ दूं, है ना, तो कितना हो जाएगा? डेढ़ सौ, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। One fifty is the right answer, one fifty बनेगा। ठीक है मेरे भाई, इसका जवाब बताएं। ओरल पढ़ के निपटा लोगे, ओरल पढ़ो और निपटाओ, पेन पेंसिल मत चलाना, ओरल करना मेरे भाई, ओरल से निपटाना है, ओरल करना है। ये लो टाइमर मैं दोबारा शुरू कर दे रहा हूँ, ठीक है। ओरल पढ़ो करो, ओरल पढ़ो करो नॉर्मली। एक पिता की उम्र अपने बेटे से दुगनी है, मतलब अगर मैं फादर और सन की अगर बात कर रहा हूं तो मैं नॉर्मल यहां पे लिख दूं पिताजी अपने सुपुत्र से दुगने हैं, मतलब टू टू वन का रेशियो है, टू टू वन का रेशियो है, और इन दोनों का टोटल कितना है, फोर्टी एट है। तो आपसे फादर की एज पूछ रहा है, खत्म कहानी। तो मेरे भाई अगर टू टू वन का रेशियो है और पिताजी जो है टोटल योग कितना है, फोर्टी एट है, तो अगर टू इस टू वन मतलब एक दो और एक अनुपात एक की वैल्यू थ्री है तो तीन की वैल्यू कितनी होगी, अड़तालीस होगी, दोनों को जोड़ दो तो एक की वैल्यू कितनी निकल आएगी आप लोगों की, नॉर्मली एक की वैल्यू सोलह निकल आएगी तो दूसरे की वैल्यू कितनी होगी, बत्तीस हो जाएगी, खत्म कहानी। तो बत्तीस इज द राइट आंसर, बत्तीस है, बच्चों वाला था। इसका जवाब बताएं। वन एट्टी सेवन को लिखा गया है छह सौ इक्कीस, दो सौ तैंतीस को लिखा गया है नाइन्टी सिक्स, छह सौ छत्तीस को लिखा गया है आठ सात तीन, वन सेवेंटी नाइन को क्या लिखा जाएगा? वन सेवेंटी नाइन को वन फिफ्टी थ्री अलग क्या है, अलग क्या होगा सोचो। अब टाइमर यहाँ पे खत्म हो गया। अब ये भी आप देखो तो बड़ी वैल्यू है, अब ये भी आप देखो तो बड़ी वैल्यू है, देखो कुछ नहीं है इसमें, इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई है। कैसे? अठारह का सात गुना कर दो भाई, मेरे कैलकुलेशन अगर पहाड़े याद होते तो सीधे सीधे दिख जाता आपको। अठारह का सात गुना एक सौ छब्बीस होता है, उल्टा लिख दिया है सामने वाले ने बस, ठीक है ना। तेईस का तीन गुना कितना होता है, छियानवे होता है, सिक्सटी नाइन होता है, उल्टा लिख दिया है बस। तिरसठ का छह गुना कितना होता है, थ्री सेवेंटी एट होता है, उल्टा लिख दिया है। वन सेवन सत्रह का नौ गुना कितना होता है, वन फिफ्टी थ्री होता है, उल्टा लिखना था उसने, उल्टा नहीं लिखा तो यही अलग हो जाएगा, उल्टा नहीं लिखा उसने, ठीक है ना। यहाँ पे सही जवाब डी होगा, सी नहीं होगा मेरे भाई। नितिन जी सी नहीं होगा, राजेश जी सी नहीं होगा। देखो तुक्के नहीं लगाओ, कुछ लॉजिक सोचो, सॉलिड सॉलिड लॉजिक सोचोगे अपने आप पता चल जाएगा। सभी के स्क्वायर उल्टे लिखे हैं सामने वाले ने, सभी के इंटू उल्टे लिखे हैं, सॉरी इंटू उल्टे लिखे हैं, इसका इंटू उल्टा लिखना था वो नहीं करा, तो डी वाला बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। D is the right answer. Clear है मेरे भाई? चलो इसका जवाब बताओ, इसका जवाब क्या होगा?
बीस पंद्रह से बीस बनाए, चौसठ तेरह से दो सौ चार बनाए, फिफ्टी नाइन अट्ठाईस से क्या बनेगा? इसका लॉजिक क्या है? बीस पंद्रह से बीस है, चौसठ तेरह से दो सौ चार है, फिफ्टी नाइन अट्ठाईस से क्या बनने वाला है? बिल्कुल यहाँ पे श्रीवास जी सही जवाब है, अभिजीत जी सही जवाब है, प्रीति जी सही जवाब है, अंकुर जी का सही जवाब आ रहा है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। आप सोचो इसका क्या बनेगा। अब ये सब देखो, थोड़ा सा दिमाग लगाओ तो ये सब चार के मल्टीपल में है। बिल्कुल बिल्कुल यहाँ पे करण राजपूत जी का भी सही जवाब आ रहा है। तो सोचो इसमें अगर मैं बीस और पंद्रह का डिफरेंस कर दूं तो कितना होता है? पाँच, पाँच का चार गुना बीस, सीधा सीधा। इसी तरह से चौंसठ और तेरह का डिफरेंस कर दूं तो कितना होगा मेरा? इक्यावन, इक्यावन का चार गुना दो सौ चार, हर किसी में चार का मल्टीप्लाई कर दिया, दोनों में डिफरेंस निकाल के। तो फिफ्टी नाइन और अट्ठाईस का डिफरेंस कितना होगा? इकतीस, इकतीस का चार गुना कर दो तो चार और चार तिया बारह, एक सौ चौबीस बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। D option is the right answer, D option बिल्कुल सही जवाब होगा मेरे भाई। इसका जवाब बताएं, पेपर को बोला गया है आई वी के जे के, तो जेबरा को क्या बोला जाएगा? अब यहां पे लॉजिक बहुत सिंपल लग रहा है मुझे भी, तो यहां पे लॉजिक अगर आसान है तो आप लोगों को, आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेशन सोचनी होगी। सोचें, सिर्फ कैलकुलेशन सोचें, सिर्फ कैलकुलेशन सोचें कि कैलकुलेशन से जल्दी कैसे कर सकते हैं। देखो मेरे भाई, यहां पे आप लोगों को साफ-साफ दिख रहा है पेपर है पी ए पी ई आर, इसको बोला है आई वी के जेड के, मतलब उल्टा एक तरह से उसने यहां से क्या कर दिया है, क्रॉस बोल लो या तो, या ये बोल दो उल्टा अपोजिट कर दिया है। आई का आर, पी का के, ए का जेड, ई का वी, पी का के, है ना, उल्टा बोल दो। तो मेरे भाई ए से अगर मैं शुरू करूं तो जेड से शुरुआत होनी चाहिए, दोनों ऑप्शन गए। जेड के बाद आई और वी तो एक जैसे हैं, क्या करूंगा, एक आगे का निकाल लेता हूं, एक पीछे का निकाल लेता हूं। जेड का अपोजिट ए आ रहा होगा तो चौथा वाला जवाब बिल्कुल सही हो जाएगा, fourth is the right answer. Again D बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसका लॉजिक सोच के बताओ, है ना, इसका लॉजिक सोच के बताओ। यहाँ पे प्रीति जी, निंजा जी, रश्मि सोनी मैम, सब लोगों का जवाब बिल्कुल सही है, बहुत सही लॉजिक बताया है, शानदार। अगेन डी बन रहा है, बिल्कुल सही है। सूरज जी का जवाब सही है, जितेंद्र जी का जवाब सही है, लवली जी का जवाब सही है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, शानदार। डी डी डी, इसका लॉजिक सोचो। अब बहुत बढ़िया लॉजिक है, सोचना दिमाग लगा के, इसमें लॉजिक क्या लगाओगे आप लोगों। अब यहां पे क्या लगाओगे इसका सोचो मेरे भाई, इसका लॉजिक यहां पे क्या होगा। अभी तक आंसर नहीं आया किसी का, इसका भी डी आंसर आ रहा है 225। चलो इधर देखते हैं, यहां पे 409 है, बड़ी वैल्यू है, अगेन बड़ी वैल्यू है। देखो अलग अलग फंडे से सोचो, अलग अलग फंडे से सोचो। तो 4 का क्यूब यानी कि ऊपर वाले नंबर का क्यूब, प्लस उसमें 19 और 26 को जोड़ दो, है ना। नॉर्मली अगर मैं सबको जोड़ूंगा तो तो काम बनेगा नहीं, सबको जोड़ूंगा तो तो मेरा काम बनेगा नहीं। तो 19, 26 और 4 का क्यूब कितना होता है, 64। अगर मैं सबको जोड़ दूं तो कितना आ गया, 109। सेम कंडीशन 3 का क्यूब में अगर मैं 45 और 37 को जोड़ दूं तो कितना आ गया, 109। तो अगेन 2 का क्यूब होगा, 2 का क्यूब 8, उसमें 59 और 42 अगर मैं जोड़ दूं तो मेरे भाई अगर मैं तब भी जोड़ दूं तो अभी कितना आएगा, यहाँ पे ये 50 हो जाएगा, और 50 में 59 जोड़ूंगा तो 109 फिर से जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। C is the right answer, C बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसका जवाब बताएं, L E N T S I को डी एल ओ यू बोला है तो जी बी आई को क्या बोलेंगे? यहां पे सब लोगों का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। करण जी, रितेश जी, प्राची जी, अ, करण साहब, सौरभ जी, रश्मि सोनी मैम, सुप्रिया जी, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, वेरी गुड, ताबड़तोड़ जवाब देते हो तुम लोग। अब यहां पे क्या है इसको सोचो, क्या ये अलग क्वेश्चन है, मुश्किल है मेरे भाई, या कमेंट बॉक्स में आंसर आने वाले हैं तब तक? सी आंसर कर रहे हो सब लोग, सी आंसर कर रहे हो, ए एफ टी। देखते हैं क्लियर है, राहुल चौरसिया बोल रहे हैं, चलो मेरे भाई बहुत बढ़िया। मेरे भाई ये कुछ नहीं है, ये लिसन की, वो साइलेंट की स्पेलिंग है मेरे भाई, ये साइलेंट की स्पेलिंग है, S I L E N T. Silent का अपोजिट क्या है, अब ये दिख रही होगी ये स्पेलिंग किसकी है, लाउड की है, दिख रही है, और ये अब आपको दिख गई होगी ये स्पेलिंग किसकी है, बिग की है। कभी कभी एग्जाम में ज़्यादा मुश्किल नहीं बनाता मेरे भाई, ए एफ टी सही जवाब नहीं होगा। यहाँ पे सही जवाब क्या है, small, S M A double L, small बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है ना। ए एफ टी वालों का जवाब यहाँ पे गलत है, small is the right answer. ठीक है, चलो इसका बताओ, डी डी को 46 बोला गया है, सी I D को क्या बोला जाएगा? डी डी को 46 बोला गया है, सी I D को क्या बोला जाएगा बताएं? डी डी मतलब 46, सी I D क्या? यहां पे सब लोगों का लगभग लगभग जवाब सही आया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत शानदार। जल्दी से बता दो सोच के, सीआईडी कुछ तो गड़बड़ है दया, अब जल्दी से मेरे भाई वो गड़बड़ ढूंढ लो। तो अब देखो यहां पे 4 होती है, यहां पे 4 होती है, तो 44 में अगर 2 जोड़ दूं तो 46 बनेगा, तो 3 9 4, इन सबको जोड़ता हूं तो सर 394 में आप 4 जोड़ेंगे तो 398 आना चाहिए, ऑप्शन में तो है नहीं, तो यानी कि ये लॉजिक तो है नहीं, कुछ और सोचते हैं सर, आप कुछ और सोचो। अब देखो उसी नंबर से काम नहीं चला तो उसका अपोजिट जिंदाबाद, उसका अपोजिट जिंदाबाद। डी का अपोजिट कितना होता है डब्ल्यू, डी का अपोजिट डब्ल्यू, दोनों की प्लेस वैल्यू कितनी, 23 23 23 23 को जोड़ दो 46 बन गया, मतलब अपोजिट की प्लेस वैल्यू है, बात खत्म। अपोजिट की प्लेस वैल्यू मारो, सी का अपोजिट एक्स, आई का अपोजिट आर, डी का अपोजिट डब्ल्यू, 24 18 और 23, इसको जोड़ दो, आपका जवाब आपके सामने आ जाएगा। तो 8 और 4 12, 12 और 3 15, मतलब 65 बिल्कुल सही जवाब है, सीधे सीधे 65 is the right answer, 65 बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, C is the right answer. यहाँ पे कमलेश जी, जीतन जी, कुशल राजपूत, दीक्षा जी, पब्लिक टॉक साहब, सब लोगों का जवाब सही आया। बताओ बात समझ में आ गई, सिंपल था। इसका जवाब बताओ, इस पैटर्न को पहले पहचानो और बताओ ये किस नंबर पे अप्लाई हो रहा है। इस पैटर्न को पहले आप पहचानो और ये बताओ ये किस पे अप्लाई हो रहा है। यहाँ पर नितिन गुप्ता जी, विष्णु गुप्ता जी, कुशल राजपूत, सुप्रिया, करण राजपूत, ताबड़तोड़ मेरे भाई, ताबड़तोड़, बहुत शानदार। जल्दी से इसका जवाब बता दो मेरे भाई। फिर एक शानदार क्वेश्चन है इसके बाद, बहुत शानदार क्वेश्चन आपके लिए, बहुत शानदार क्वेश्चन इसके बाद। देखो ये यहाँ पे एक तरह से 11 12 13, अगली बार 14 नहीं है मेरे भाई, एक का गैप मार दिया है। अगली बार 14 नहीं है मेरे भाई, एक का गैप मार दिया है सामने वाले ने। तो इसी तरह से 5 6 7 8 लाइन से तो है नहीं, 23 24 26 27 25 तो गायब हो गया। तो इसका सही ऑर्डर क्या है, 16 17 18 20, यहां पे भी एक का गैप है, तो सी वाला बिल्कुल सही जवाब है, सी बिल्कुल बन रहा है। पी क्यू आर टी, इसमें सोच के बताएं ट्राइंगल कितने होंगे मेरे भाई, इसमें सोच के बताएं ट्राइंगल कितने होंगे मेरे भाई, इसमें नंबर ऑफ ट्राइंगल कितने होने वाले हैं, कितने दिख रहे हैं आप लोगों को? आराम से चिल मार के देखना है ना, सोचना पहले ठंडे दिमाग से, बहुत सिंपल है। गिनो कितने हैं, कितने दिख रहे हैं, नॉर्मल तरीका है, आता ही है, सोचो कितने हैं। यहाँ पे अब आंसर आ रहा है C D C D, Jyoti ji, Preeti ji answer कर रहे हैं। चलो देखते हैं कितने हैं। तो अब यहाँ पे एक और दो कितने हैं, तीन, एक और दो यहाँ पे भी कितने हैं, तीन, एक और दो यहाँ पे भी कितने हैं, तीन, एक और दो यहाँ पे भी कितने हैं, तीन, एक और दो यहाँ पे भी कितने हैं, तीन। तो तीन और तीन छः और तीन नौ और तीन बारह और तीन पंद्रह, पंद्रह तो यही हो गए है ना, तीन तीन के पेयर के हिसाब से पंद्रह तो यही हो गए, सबकी सफाई कर दी मैंने, पंद्रह ये हो गए। यहाँ पे भी तीन है और यहाँ पे भी तीन है, तो छः इधर मिल गए। यहाँ पे कितने हैं, तीन, यहाँ पे भी तीन बनेंगे और यहाँ पे भी कितने बनेंगे, तीन, नौ यहाँ पे मिल गए। कोई हिडन ट्रायंगल बन पाएगा? कोई हिडन ट्रायंगल तो बन नहीं पाएगा। तो सीधी सी बात है, यहाँ पर तीस बन रहे हैं, thirty is the right answer, thirty बन रहे हैं और कोई एक्स्ट्रा है ही नहीं, थर्टी इज द राइट आंसर. एक सौ पैंतालीस को इक्कीस बोला गया है, किसको क्या बोला जाएगा बताएं? एक सौ पैंतालीस को इक्कीस बोला गया है, किसको क्या बोला जाएगा? थर्टी बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, वेरी गुड। एक सौ पैंतालीस को इक्कीस से रिलेटेड करा गया है, किसको किससे रिलेटेड करेंगे आप बताएं? एक सौ पैंतालीस रिलेटेड टू इक्कीस किससे क्या? अब ये सोचो मेरे भाई, ये बढ़िया क्वेश्चन आ गया, सोचो। अब एक सौ पैंतालीस से इक्कीस कैसे बनाए सर? चार पंजे बीस कर दूं, चार पंजे बीस, एक जोड़ दूंगा इक्कीस बन गया। लेकिन सर अब दिक्कत यह है, यहां पे आप किसी भी नंबर का गुणा करेंगे तो हर नंबर का मल्टीप्लाई जीरो से होगा तो जीरो हो जाएगा, तो वो तो कर नहीं सकते अब, वो तो कर नहीं सकते अब। अब कुछ और सोचना पड़ेगा, अब कुछ और सोचो। अब यहाँ पे बहुत सारे लोग ए आंसर कर रहे हो, बहुत सारे लोग बी आंसर कर रहे हो, सोचो क्या बन लग रहा है, क्या बनेगा, सोचना आराम से। इक्कीस का स्क्वायर कितना होता है? इक्कीस का स्क्वायर फोर फोर वन उल्टा लिख दो, कितना होता है? एक सौ चौवालीस। इसमें एक जोड़ दो तो कितना हो गया? एक सौ पैंतालीस। सही बात है। इसी तरह से बीस का स्क्वायर कितना होता है? चार सौ, उल्टा लिख दो जीरो जीरो चार, एक जोड़ दो जीरो जीरो पांच, बिल्कुल सही जवाब है, डी वाला बन रहा है, बहुत सही करा सारे को, बिल्कुल बिल्कुल। यहाँ पे तुषार जी का जवाब भी सही आ रहा है, राहुल चौरसिया जी का जवाब भी सही आ रहा है, गुड़िया जी का जवाब भी सही आ रहा है। चलो इसका बताओ, ये तो सीधा सीधा दिख रहा है मेरे भाई, ये तो सीधा सीधा दिख रहा है। चार सौ बयालीस को इक्कीस बोला गया है, किसको क्या बोला जाएगा? डी लग रहा है, राहुल चौरसिया जी कह रहे थे मेरे भाई सही लग रहा है तुमको, सही जा रहे हो। जल्दी से इसका जवाब पूछो। चार सौ बाईस को इक्कीस बोला गया है तो किसको क्या बोला जाएगा? दांसू है क्वेश्चन, पब्लिक टॉक साहब बोल रहे हैं, अरे धन्यवाद, थैंक यू। इसका लॉजिक सोच के मेरे भाई बताओ, ये तो सीधा है। यहाँ पे तो सर इक्कीस का स्क्वायर सीधे आपने करा है, चार चार एक बनाया और यहाँ पे आपने सीधे सीधे ही एक जोड़ दिया है, फोर फोर टू। तो तेरह का स्क्वायर तो ये है नहीं, चौदह का स्क्वायर में एक जोड़ के बनेगा नहीं, उन्नीस का तीन सौ इकसठ होता है, यहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पे आपका हो जाएगा, ठीक है ना, सोलह से बन जाएगा, यहाँ से कोई दिक्कत नहीं होगी। तो अगेन यहाँ पे जो आंसर आ रहा है वो डी आ जाएगा मेरे भाई, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं आ रही, टू फिफ्टी सेवन से। इसका जवाब बताएं, इसका जवाब यहाँ पे अब क्या होगा? बहत्तर से एक सौ छब्बीस बन रहा है, पैंतीस से क्या बनेगा? अब इसमें दिमाग लगाओ, क्वेश्चन आ गया फिर से, लगाओ दिमाग। बहत्तर का दुगना कर दूं एक सौ चौवालीस हो जाएगा सर, उससे बना लूं क्या? पैंतीस का दुगना सत्तर होगा, लेकिन तो उसके आसपास तो वैल्यू है नहीं। अब अब कैसे बनेगा? बहत्तर से एक सौ छब्बीस बना रहे हो, सोचो। अब इधर देखो मेरे भाई, शानदार क्वेश्चन विष्णु गुप्ता साहब, धन्यवाद। देखो इधर, सात का दो से गुणा करो, नंबरों का मिल्टू है, कितना होता है? चौदह। सात और दो को जोड़ दो, कितना होता है? नौ। चौदह का नौ गुना एक सौ छब्बीस, ठीक है, मतलब एक बार इन नौ नंबरों का गुणा करा है, एक बार इन नौ नंबरों को जोड़ दिया है। फिर देखो तीन और पांच का गुणा करो पंद्रह, तीन और पांच को जोड़ दो आठ, पंद्रह का आठ गुना कितना होता है? एक सौ बीस, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, one twenty is the right answer. I hope बारी बात समझ में आ गई होगी सब लोगों को। डी नहीं आएगा, सी आएगा आपकी बार, ठीक है, सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसका जवाब बताएं, इसका जवाब क्या होगा? तेरह चौदह को तेरह बोला गया है, चौंतीस बयालीस को सिक्सटी सेवन बोला गया है, फोर्टी वन ट्वेंटी सिक्स को क्या बोला जाएगा बताएं? यहाँ पे, यहाँ पे वन ट्वेंटी बिल्कुल सही जवाब आया। रितेश जी, नितिन गुप्ता, निशा जी, कुशल राजपूत, निंजा जी, रितेश साहब, बहुत बढ़िया। इसका जवाब क्या होगा? तेरह चौदह को बोला गया है तेरह, चौंतीस बयालीस को बोला गया है सिक्सटी सेवन, इकतालीस छब्बीस को क्या बोलोगे आप लोग बताओ मेरे भाई, क्या लग रहा है?
सोच को आराम से सोचो, बहुत सिंपल लॉजिक है इसका, लॉजिक सबसे कतई सिंपल, इसका तो सबसे सिंपल है मेरे भाई। देखो तेरह चौदह को जोड़ दो कितना होता है इकतीस, उल्टा लिख दो तेरह बन गया। अभी अभी सेम पैटर्न पे क्वेश्चन करवाया था, तो सेम इकतालीस छब्बीस को जोड़ दो कितना होगा चार पाँच छः सिक्सटी सेवन, उल्टा कर दो सेवेंटी सिक्स, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, seventy six is the right answer. खत्म कहानी। इसका जवाब बताएं, जेके को सत्रह सोलह बोला गया है, आरएस को क्या बोलेंगे? बच्चों वाला क्वेश्चन आपके लिए। इसका जवाब बता दो क्या होगा मेरे भाई। यहाँ पे चंद्रवीर सिंह का जवाब आया, न्यू मूवी का जवाब आया, सर्जन जी का जवाब आया, पलक जी का जवाब आया, आदित्य जी का जवाब आया, लवली जी का जवाब आया, प्रीति जी का जवाब आया। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। देखो टाइमर खत्म, ये तो ये तो सीधा सीधा है सर, ये तो अपोजिट है। जयपुर क्यूइन, कानपुर पी की सोलह, क्यू की सत्रह, इंडियन रेलवे और हाई स्कूल, तो नौ आठ, ninety eight is the right answer, ninety eight सही जवाब हो जाएगा। खत्म बात। इसका जवाब बताएं, इसमें कितने स्क्वायर होंगे? नंबर ऑफ स्क्वायर गिनने हैं, जल्दी से गिन लो कितने स्क्वायर दिख रहे हैं इसमें, नंबर ऑफ स्क्वायर कितने होंगे बताएं। बिल्कुल सही, तेरह चौदह सत्ताईस होगा। अच्छा अच्छा, हाँ हाँ हाँ, मैंने इस वाले क्वेश्चन में यहाँ पे एक्चुअल में अठारह है मेरे भाई, वो अठारह होता, अठारह अठारह होता मेरे भाई, अठारह अठारह अठारह, ठीक है ना, तेरह और अठारह इकतीस हो जाता। सॉरी वहाँ पे अठारह था, थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया मेरे भाई, तेरह चौदह इकतीस होगा। आप लोग सही जवाब दे रहे हो, नाइन्टी एट बोल रहे हैं इसका आंसर, देख लेते हैं। देखो आप लोग सबसे पहले इसका जवाब इसका गिन लो, इसमें सूखे सूखे वाले कितने हैं। स्क्वायर गिनने का तरीका क्या होता है, स्क्वायर गिनने का तरीका हो गया ये, नॉर्मली स्क्वायर गिनने का तरीका ये हो गया। हाँ आशीष साहब मिलेगा, बिल्कुल बिल्कुल। यहाँ पे चार का चार से गुणा मतलब चार का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, दो का स्क्वायर और एक का स्क्वायर। रो के आखिरी और कॉलम के आखिरी का इंटू करते हैं, सीधा सा है। तो कितना हो जाएगा, सोलह प्लस नौ प्लस चार प्लस एक, तो तीस तो यही हो गए। तीस के बाद में एक और दो और ये इन दोनों को मिला दूं तो ये तीन। सेम कंडीशन हर जगह तीन तीन बनेंगे, एक और दो ये भी तीन, एक और दो ये भी तीन और एक और दो ये भी तीन, तो कितने हो गए बारह और जुड़ गए, तो सही जवाब हो जाएगा forty two is the right answer. Forty two है बिल्कुल सही, बयालीस बिल्कुल बन रहे हैं, ठीक है। इसका जवाब बताएं, इसका जवाब बताएं, इसका जवाब यहां पे क्या होगा। इसमें आपसे पूछा गया है स्टार के अपोजिट में क्या आएगा, स्टार के अपोजिट में पूछा गया है। देखो स्टार जल्दी कहां से निकाल सकते हो, सोचो मेरे भाई, स्टार जल्दी कहां से निकाल सकते हो। स्टार के अपोजिट में क्या आएगा, सामने वाले ने आपसे ये पूछा है, स्टार जल्दी कहां से निकालोगे, सोचो। देखो यहां पे आपको डॉलर और प्लस कॉमन दिख रहा है, डॉलर और प्लस कॉमन दिख रहा है, तो जो कॉमन नहीं होगा वो अपोजिट में आएगा, तो स्टार के अपोजिट में क्या आएगा, एट आएगा। पूरा फोकस ऐसे डिब्बे पे करूंगा जो मेरा जल्दी आंसर कर दे, बात खत्म। स्टार के अपोजिट में क्या आ गया, एट आ गया, छुट्टी।
इसका जवाब बताएं, इसका लॉजिकल सीक्वेंस क्या होगा? मीनिंगफुल वर्ड इसका बताएं, इसका मीनिंगफुल लॉजिकल सीक्वेंस क्या होगा, बताओ जल्दी से मेरे भाई। इसका लॉजिकल सीक्वेंस मीनिंगफुल ऑर्डर क्या बनेगा? धागा, पौधा, साड़ी, कपास, कपड़ा, बताएं लॉजिकल सीक्वेंस क्या बनेगा। देखो सबसे पहले पौधा आएगा, पौधे से कपास निकलेगा, कपास से धागा बनेगा, धागे से कपड़ा बनेगा और कपड़े से क्या बनेगी? साड़ी बनेगी। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? सी वाला ऑर्डर बिल्कुल सही होगा यहाँ पे, C is the right answer, C बनेगा, बिल्कुल सही जवाब, C is the right answer. ये क्वेश्चन आप लोगों का एज अ होमवर्क रहेगा, आप लोगों को इसमें गिन के बताना है इसमें कितने ट्राइंगल्स आप लोगों को दिख रहे हैं, नंबर ऑफ ट्राइंगल्स आप लोग मुझे इसमें गिन के बताएंगे। ये मेरे टेलीग्राम का नाम होगा कुलदीप Mahendras Reasoning, ये मेरे टेलीग्राम का नाम है, इसमें बिल्कुल जुड़ना मत भूलिएगा। डेली क्लास का टाइम होता है साढ़े आठ बजे, ठीक है ना। अपकमिंग नोटिफिकेशन और ज़रूरी बातों के लिए इस टेलीग्राम में आप लोग जुड़ सकते हैं। Kuldeep K U L D double E P Mahendras reasoning, ये मेरे टेलीग्राम का नाम है। आप इसमें अपने डाउट्स वगैरह पूछ सकते हैं, अपनी क्यूरीज रख सकते हैं और अपने आंसर कर सकते हैं, है ना। बहुत सारे लोग बोल रहे हो सर सी आएगा, सोच के बताना इसमें क्या आएगा, इसका डिस्कशन करेंगे कल, ठीक है ना। इसका फिर डिस्कशन करेंगे कल सेम टाइमिंग पे साढ़े आठ बजे, कुछ धुआंधार बढ़िया क्वेश्चनों के साथ में, ठीक है। छत्तीस बन रहे हैं, कितने बन रहे हैं देख लो एक बार, सोच के बताना, इसमें सोच के, है ना, नॉर्मल वाला अप्रोच मत लगाने लगना, कुछ नया है इसमें, ठीक है। चलो देखते हैं छत्तीस बनेंगे या तीस बनेंगे, इन दो में से कोई एक आंसर देखते हैं, दोनों लोगों का इनमें से आ रहा है, देखते हैं कल कितने बनते हैं। तो जुड़ क्लास का टाइम साढ़े आठ बजे, जुड़ना ना भूलें। ये मेरे टेलीग्राम का नाम बराबर से क्या इसमें ऐड हो जाएं, कुलदीप Mahendras Reasoning. और जाते समय प्लीज लाइक एंड शेयर जरूर करें, अपने दोस्तों को जरूर बताएं, क्लास में जरूर बुलाएं, बिल्कुल अपनी तैयारी में लग जाएं, ठीक है ना। चलिए ओके, टेक केयर, तो अपना अपना ध्यान रखें, अपनी अपनी पढ़ाई करें। टेक केयर, धन्यवाद, thank you, good night, thank you so much, bye, thank you, thank you so much, take care, अपना अपना ध्यान रखें।